Hello and welcome my dear students, I am Prakriti Kapoor and I welcome you on this channel We Assist You Kapoor. तो हम यहाँ पर cover कर रहे हैं New Learning to Communicate Class 6 के सभी chapters, जिसमें हम already 7 chapters cover कर चुके हैं. अगर आपने वो वीडियोज नहीं देखे, तो आप मेरी इस particular channel We Assist You Kapoor की Class 6 की playlist पे जा सकते हैं और सभी chapters को visit कर सकते हैं. तो आज हम बात करने वाले हैं chapter 7 के साथ ही, जो connected एक poem है, उसके बारे में जिसका नाम है Lorenzo Litts Non-Scientist. तो चलिए शुरू करते हैं. पढ़ते हैं और समझते हैं क्या लिखा हुआ है इस poem में? Have you met a person with a fertile imagination? कि आप कभी ऐसे व्यक्ति से मिले हैं जिसके imagination बहुत fertile है, fertile यानि कि बहुत उपजाओ, बहुत जादा बहुत अच्छी है imagination, जो बहुत अच्छी चीज़ें सोच सकता है. That is a person whose mind produces a lot of new ideas, यानि कि एक ऐसा व्यक्ति जिसका दिमाग बहुत सारे ideas, बहुत सारे नए-नए चीज़ों को सोचता रहता है और produce करता रहता है. Many of which may appear strange, ridiculous और unbelievable, जिसमें से उसके बहुत सारे ideas strange होते हैं, strange यानि कि अजीव होते हैं, ridiculous मतलब थोड़ा सा laughing related, कि हास से कह सकते हैं आपको हसाने वाले, है ना, और unbelievable मतलब होता है कि जिस पर आपको भरोसा ही ना हो. Lorenzo Lids, non-scientist, तो यहाँ पर एक व्यक्ति का नाम है Lorenzo Lids, इन्हें हम कह रहे हैं non-scientist, क्यों? क्योंकि असल में यह scientist है नहीं, लेकिन इनकी जो खोज है बड़ी अजीब है, तो हम उसको पढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या करते हैं हमारे Lorenzo Lids, researches things that doesn't exist, अब यह जो Lorenzo Lids ह Basically, कहा जाए तो यह scientist ही नहीं है, लेकिन यह खोज करने का शौक रखते हैं, अब यह search क्या करते हैं, यह research क्या करते हैं, ऐसी चीजों को जो exist ही नहीं करती हैं, जो चीजें ही नहीं, उन चीजों को यह ढूंडते हैं, ठीक है? Scientist तो वो चीजें ढूंडते हैं, जो चीजें होती हैं यह जो exist करती हैं, लेकिन हमारे Lorenzo Lids एक ऐसे विकती हैं, जो ऐसी चीजें सर्च करते हैं, जो असल में है ही नहीं He looks for fur from fish and frogs, वो क्या सर्च करते हैं? Fish और frog में fur ढूंडते हैं, fur क्या होता है? जो जिससे डॉग, आपने दखाओ को डॉग के ओपर बहुत soft बाल होते हैं, बहुत सारे animals के ओपर बहुत soft fur होता है तो लेकिन fish और frog में ऐसा कोई fur नहीं होता, लेकिन हमारे जो Lorenzolid's non-scientist हैं, ये क्या करते हैं? Fish और frog के ओपर fur ढूंडते हैं, जो कि होता ही नहीं है, लेकिन वो ढूंडते हैं and scales that come from cats and dogs, और scales क्या होता है, तरीकिस आपने देखा होगा, fish के ओपर एक design बनी होती है, वही scales होती है, एक special type design, crocodile में बनी होती है, fish में बनी होती है, तो वो क्या करते हैं? इस scales ढूंडते हैं किसमें cats और dog में, यानि कि cats और dog में तो fur होता है, और fish और frog में scales होती है, तो उनको जो चीज जहां ढूंडनी चाहिए, वहां नहीं ढूंडते हैं, उसके बजाय कहीं ढूंडते हैं, अगर fur वो cat और dog में ढूंडनेंगे तो मिल जाएगा, लेकिन उनमे वो fur नहीं ढूंडते, उनमें वो scales ढूंडते हैं, और fish और frog में उनको scales मिल सकते हैं, तो वहां पर वो fur ढूंडते हैं, तो ये खास प्रकार के non-scientist हैं, he hunt for things like hamster's wings, अब इसके अलावा वो क्या चीज़ें करते हैं, वो क्या करते हैं, वो बहुत सारी चीज़ें search करते हैं जैसे hamster, hamster क्या होता है, hamster होता है, एक छोटा सा animal, एक small animal, जो तरकी का चूहा होता है, लेकि चूहे की पूँच नहीं होती, है न, without tail, एक छोटा सा rat होता है वो, तो वो क्या करते हैं, hamster के, hamster की पूँच नहीं होती है, और वो एक normal, एक छोटा सा चूहा होता है, तो वो hamster में क्या ढूनते है wings hamsters में क्या ढूनते है punk ढूनते है लेकिन चुहे के तो punk होते नहीं लेकिन वो फिर भी ढूनते है and walruses with wedding rings इसके अलावा वो एक चीज़ और ढूनते है walrus मतलब क्या होता है एक बहुत बड़ा सा animal होता है जो तरीके से आपने देखा होगा एक animal जिसके tusk सूर जैसी निकली होती है मतलब सूर भी निकली होती है आप नाथ निकली होती है साइट से है ना और नदी वदी के पास पाया जाता है तो एक ऐसा animal होता है walrus walrus में वो क्या ढूनते है शादी की walrus में कहां मिलेगी लेकिन वो टोनते है he analysis famous flies इसके अलावा analysis मतलब होता है किसी चीज़ का बहुत गहन चिंथिंद करना, किसी का बहुत अच्छे से experiment करना, किसी को बहुत अच्छे से जाचना पर रखना तो वो बहुत अच्छे से जाचना पर रखना कि speculate करते हैं, यानि अपना एक विचार बनाते हैं, अपनी एक opinion बनाते हैं, आँखों के बारे में किसकी आँखों के बारे में एक तरीके की fish होती है, shell वाली fish होती है उसकी आँखों के बारे में, यानि हमसे क्या कहा जा रहा है, कि वो जो मक्हियों के बारे में analysis करते हैं, उनकी जांच परताल करते हैं, और shellfish, oysters क्या होती है, एक तरीकी की fish होती है, तो उस fish की आँखों के उपर अपने opinions बनाते हैं, मतलब ऐसी चीज़े कर रहे हैं, जिसको करने का कोई मतलब नहीं है, लेकिन फिर भी वो करते हैं, ठीक है, आगे लिखा हुआ है, he contemplates the common trades of rattlesnakes on roller skates, इसके लाबा वो बड़ा जीब काम करते हैं, contemplates का मतलब क्या होता है, contemplates का मतलब होता है, बहुत ध्यान से सोचना, to think carefully, ठीक है, तो बहुत ध्यान से सोचते हैं, कि क्या चीज़े common हैं, trades मतलब होता है, तरीके से आप कह सकते हो, कि qualities, कौन-कौन सी common qualities है, rattlesnake और roller skates में, roller skates क्या होता है, skating करते हैं लोग पहन ले, shoes होता है, इसमें, tires पही होते हैं, चोटे-चोटे, और आप skating कर सकते हो, तो यह जो scientist है, हमारे Lorenzo, यहां खड़े हुए हैं यह भाई साब, यह क्या करते हैं, rattlesnake और roller skates के विदिन, दोनों में comparison करते हैं, कि क्या चीज़े common हैं, अरे साब का comparison साब से करा जाता है न, आप साब का comparison roller skate से करोगे, यह कहां का, मतलब क्या ही है यह है न, तो उल्टा सिज़ा काम करते हैं, and then explores for dinosaurs who shop in the corner grocery stores, इसके बारे बाद वो explore करते हैं, हो search करते हैं, research करते हैं dinosaurs के बारे में, ऐसे dinosaurs के बारे में जो shopping करने आता है पास वाली grocery shop पर तो क्या dinosaur है समय है यह नहीं तो कहां से वो shopping करेंगे भाई लेकिन ये जो है उनके बारे में सोचते हैं और उसके बारे में imagine करते हैं आगे लिखा हुआ है He thinks about the desert trout इसके बाद वो क्या करते हैं He thinks about वो सोचते हैं desert trout trout के बारे में trout मतलब होता है एक तरीके की fish trout क्या होता है एक तरीके की particular fish तो desert trout एक fish के बारे में सोचते हैं और ये सोचते हैं He studies underwater rot और इसके बाद वो सोचते हैं कि अगर पानी के अंदर सूखा पढ़ जाए तो कैसा होगा अरे आप कुदी सोचो पानी के अंदर तो वैसे ही पानी है तो वह सूखा कैसे पढ़ सकता है वो ये सोचते हैं कि desert में अगर fish रहे तो कैसा होगा और ये सोचते हैं कि पानी के अंदर का सूखा पढ़ जाए तो कैसा रहेगा ऐसी से जीज़ सोचते हैं फिर वो सोचते हैं कि किस थरीके से पान्डर का मतलब होता है किसी चीज़ को बहुत कैरफुली सोचना वो सोचते हैं कि purple cows यानि purple कलर की जो गाय होती है वो अब तक अन्नोटिस क्यों है मतलब लोग उसे जानते क्यों नहीं purple cows वो किसको कह रहे हैं क्योंकि वो जो है अपने imagination में रहते हैं ठीक है He scan the skies for flying flying pies scan करना मतलब क्या होता है बहुत धंग से देखना बहुत धंग से notice करना तो बहुत धंग से notice करते हैं आस्मान को और वहाँ वो क्या ढूनते हैं flying pies pies क्या होता है? pies होता है कोई roasted cheese जैसे कि समोसा हो सकता है पकोड़ी हो सकती है क्या कोई खाने की ही चीज होती है तो वो वहाँ पर उड़ती हुई खाने की चीज ढूनते हैं कहाँ पर आस्मान में मिल सकती है क्या कभी ने मिल सकती लेकिन वो ढूनते हैं and test for turtles wearing ties और इसके बात वो टेस्ट करते हैं कि क्या turtle जो है, turtle यानि की कच्छुए, क्या कच्छुए टाई पहन सकते हैं, इस बारे में एक्सपेरिमेंट करते हैं. और वो देखते हैं कि जो बियोर्स होते हैं, जो भालू होते हैं, वो बस कैसे करते हैं, या वो बीप आवास कैसे निकालते हैं, यह सब चीजों के पर एक्सपेरिमेंट करते हैं. Well, this is what Lorenzo does. पर अब क्या कर सकते हैं? Lorenzo जो हैं, वो ऐसे ही काम करते हैं. Although, we feel that he should deal with something that's a bit more real. Although, हाला कि हमको लगता है कि उनको deal करना चाहिए, Lorenzo जो non-scientist हैं, इनको deal करना चाहिए ऐसे चीजों के बारे में, जो real हों, जो सच हों. Lorenzo lates just can't resist. लेकिन Lorenzo lates जो वेकती हैं, वो अपने आपको रोक नहीं पाते, researching things that doesn't exist. और वो उन्हीं चीजों को ढूंडते हैं, जो exist नहीं करती. तो Lorenzo scientist यहाँ पर एक बहुत अजीब scientist हैं, यह क्या करते हैं? यह ऐसी चीज़े ढूंडते रहते हैं, जो real में कभी भी exist, नहीं करती, और यह बहुत बेवकुफी भरा काम करते हैं. तो यह जो point थी, यह लिखी थी, Ken Nesbit ने, और यह कहीं न कहीं humor create करने के लिए, हमें असानी के लिए लिखी गई है. I hope कि आपको यह point बहुत अच्छे से समझ में आ गई हो. तो यह वीडियो अगर आपको helpful लगा, तो इस चैनल We Assist You Kapoor, यूट्यूपर इस चैनल को सर्च करके subscribe कर लिजए, ऐसा subscribe का बटन होता है, subscribe करने से आपको आने वाले वीडियो उसके notification मिलेंगे, और bell icon को भी press कर लिजए, जादे से जादे दोस्तों के साथ share करिए, social work करिए, और वीडियो अच्छा लगे, तो लाइक करके बताईए और comment करके बताईए कि आपको वीडियो अच्छा लगा, कितना helpful रहा, thank you so much and God bless you.